हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कमलेश और आपकी थाली में करती हूँ आपका स्वागत। और फिर से मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारे अट्रैक्टिव से cake की recipe लेकर आ रही हूँ, जो कि रेड वेलवेट cake है, सभी को बहुत पसंद आता है और ये एनिवर्सरी cake मैंने बनाया है। तो यहाँ पर मैंने प्रीमिक्स लिया था, तो यहाँ मैंने प्रीमिक्स लिया है 400 से सवा चार सौ, साढ़े चार सौ ग्राम के करीब प्रीमिक्स लेकर मैंने छोटी भगोनी मैं इसको डाल के बनाया है। ये आप देख सकते हैं, एक बड़े भगोने के ऊपर छोटा भगोना रख कर और इस तरह से हमने इसको तैयार कर लिया। और मैंने इसको कट बाय करके जैसे मैं लगाती हूँ हमेशा उसी तरह से लगा कर इसे मैंने तैयार कर लिया है। और अब मैं ऊपर की आपको दिखाती हूँ। तो मैंने व्हिप क्रीम ऊपर लगा रही हूँ और इस तरह से मैं इसको पूरा वाइट व्हिप क्रीम लगाकर इसको तैयार कर लूँगी cake को पूरी फिनिशिंग देते हुए। तो यहाँ पर मैंने थ्री फोर लेयर काटी है क्योंकि मुझे ये हाइटेड cake चाहिए था और वैसे भी सवा के जी का था तो इसकी तो फोर लेयर बननी थी, ज़्यादा ऊंचा था तो जो मेरे पास थे, जो मेरे पास स्क्रब्स थे वो छोटे थे, तो मैंने इस तरह से एक गत्ते का जो होती है ना एक उसी तरह का गत्ता एक लिया मैंने, उससे इसको फिनिशिंग दी है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी इसकी फिनिशिंग आ चुकी है। और ऊपर अगर ज़्यादा भी फिनिशिंग नहीं करोगे तब भी चलेगा, क्योंकि रेड वेलवेट में हमने जो cake का जो ऊपर का जो पार्ट था उसको मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया और उसके बाद हमने इसको इसमें अच्छे से इसको चिपका देंगे, जिससे ये काफ़ी अच्छा रेड वेलवेट जो हमारा cake है वो तैयार हो। क्योंकि इसके अंदर मैंने कोई बटर वटर नहीं गिरा है, क्योंकि मुझे सिंपल रेड वेलवेट चाहिए था, ओरिजिनल वाला नहीं चाहिए था, क्योंकि उनको सिंपल वाला ही रेड वेलवेट cake पसंद था। तो यहाँ पर मैंने फूल बनाने के लिए थोड़ा सा इसमें डाला है कलर और इसको अच्छे से हम फिनिशिंग कर लेंगे नीचे से। अब कलर डालकर मैंने यहाँ पर गुलाब के फूल बनाए और गुलाब के फूल बनाए, थोड़ा सा मैंने पाइपिंग जेल डाल लिया था कलर। और गुलाब के फूल बनाने के बाद थोड़ा सा गोल्डन स्प्रे कर रही हूँ मैं इससे, जिससे मेरा cake जो काफ़ी सुंदर लगे। आप देख रहे हैं कैमरे में भी गोल्डन थोड़ा सा इसमें आ रहा है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि यहाँ पर मैंने चार सौ, साढ़े चार सौ ग्राम करीब जो हमारा चार सौ ग्राम के करीब मैंने यहाँ पर जो प्री मिक्स लिया था, हमें उतना ही क्रीम इसमें लगी है। और यहाँ पर मैंने जो एडिबल वो आती है ना बटरफ्लाई, वही मैंने इसमें लगा दी हैं और स्टिक लगा दी हैं। काफ़ी सुंदर हमारा cake बना है। तो फ्रेंड्स, कैसी लग रही मेरी ये cake की recipe? अगर आपको मेरी ये cake की recipe पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।